हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। तो आज हम डिस्कस करेंगे 2 और 3 जनवरी 2022 के बहुत इंपॉर्टेंट CurrentAffairs, जिसमें से दो बेस्ट इमेजेस आप यहाँ पे देख रहे हो। लेकिन आज हम बहुत इंपॉर्टेंट CurrentAffairs डिस्कस करने वाले हैं, कम है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बिल्कुल वीडियो को लास्ट तक देखना है। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन इसमें हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको Daily CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे। डेली में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही असेस कर सकते हो और क्विज जो है वो डेली आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, उसमें भी तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज। और क्विज वीकली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार तरह की पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, डिटेल CurrentAffairs की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड CurrentAffairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और चौथी पीडीएफ होगी पॉकेट पीडीएफ, जिसमें दो लाइन में तीन लाइन में आपको CurrentAffairs मिल जाएगा ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग अलग तरह की टॉपिक वाइज पीडीएफ दे रहे हैं, ताकि एक टॉपिक दो टॉपिक को अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप टॉपिक वाइज पीडीएफ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे जो कि सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। एक में डिटेल होगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा और क्विज होगा। क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन वो मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी तरह से आपको एक एग्जाम पीडीएफ मिलेगी जिसमें जितना भी CurrentAffairs जा चुका है 2021 का, उसको रिवाइज करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा और इसमें आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर बना सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का CurrentAffairs प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी स्टेट परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। तो इसी तरह से ये सारे CurrentAffairs आपको मिलेंगे, लेकिन इकट्ठे मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी हमारी एप्लीकेशन के ऊपर, तो डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक CurrentAffairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप दो साल का बाय करें, क्योंकि 2022 में 2022 का लोगे तो वो बहुत कॉस्टली होगा। अभी बाय कर लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। और इसमें आपको दोनों सब्सक्रिप्शन में टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे A S H one zero का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि कोई भी किसी भी तरह का आपको डाउट है। तो स्टार्ट करते हैं 2 और 3 जनवरी 2022 का CurrentAffairs. लेकिन उससे पहले यार सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेंगे और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं।
तो क्वेश्चन क्या है, which state won 2021-22 Vijay Hazare trophy. सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो कौन सी गेम से संबंधित है, तो ये क्रिकेट से संबंधित है। और कौन सी टीम ने जीता है, हिमाचल प्रदेश की क्रिकेट टीम ने इसको जीता है। तो आंसर क्या होगा, बी होगा। और ये पहली बार हुआ है कि हिमाचल प्रदेश ने कोई डोमेस्टिक टाइटल जो है वो जीता है। किसको हराया है, तमिलनाडु को हराया है। मतलब आप कह सकते हो कि हारने वाली टीम जो है वो कौन है, तमिलनाडु। ग्यारह रन से जो है वो तमिलनाडु को हरा दिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हराया तमिलनाडु को है। फाइनल कहाँ पे हुए, सवाई मानसिंह स्टेडियम के अंदर, जो कि कहाँ पे स्थित है, जयपुर राजस्थान में। और शुभम अरोड़ा को प्लेयर ऑफ द मैच जो है वो कहा गया है। क्यों का इसको ये अवार्ड मिला, क्योंकि इन्होंने फाइनल मैच के अंदर हंड्रेड जो है वो मारा था, जिसके बाद जो है वो इनको हिमाचल प्रदेश की तरफ से जो है अलग से अवार्ड भी दिया गया और साथ में आप कह सकते हो कि इनको प्लेयर ऑफ द मैच भी जो है वो अनाउंस किया गया। और विजय हजारे ट्रॉफी जो है उसको रणजी वनडे ट्रॉफी भी कहा जाता है, क्योंकि ये ट्वेंटी ट्वेंटी एक तरह का क्रिकेट टूर्नामेंट है जो हर साल होता है और पहली बार दो हज़ार तीन दो में हुआ था, दो हज़ार दो तीन में हुआ था। और ये विजय हजारे जो बहुत फेमस क्रिकेटर रहे हैं उनके नाम से जो है इस टूर्नामेंट की शुरुआत की गई थी। याद रखना है क्वेश्चन, चाहे स्लाइड से याद रख लें। अगला क्वेश्चन है, which English novel won Sahitya Akademi award 2021। तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम बात कर रहे हैं साहित्य अकेडमी अवार्ड्स की, हर साल दिए जाते हैं, लेकिन साहित्य अकेडमी अवार्ड्स के अंदर अलग अलग कैटेगरीज हैं। एक साहित्य अकेडमी है, एक युवा पुरस्कार, एक बाल साहित्य पुरस्कार है। तो हम यहाँ पे मेन साहित्य अकेडमी अवार्ड्स की बात कर रहे हैं और हम बात कर रहे हैं इंग्लिश नॉवल की, और इस इंग्लिश नॉवल का नाम है things to leave behind. So answer क्या होगा इसका, सी होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बुक किसने लिखी है, नमिता गोखले ने लिखी है। तो तीन चीजें इसमें याद रखनी है, बुक का नाम, ऑथर कौन है, लैंग्वेज कौन सी है, इंग्लिश है। तो आप देख सकते हो साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है वो तीन कैटेगरीज में, एक तो साहित्य अकेडमी, एक युवा पुरस्कार, एक बाल साहित्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के जो है वो दिए गए। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये बीस अलग अलग लैंग्वेजेस में दिए गए हैं, जिसमें से आप कह सकते हो सात जो है वो पोएट्री की बुक्स हैं, दो जो हैं वो इसमें नॉवेल्स हैं, पांच जो हैं वो शॉर्ट स्टोरीज हैं, दो प्लेज हैं इसके अंदर, एक बायोग्राफी है, एक ऑटोबायोग्राफी है, एक क्रिटिसिज्म से रिलेटेड है बुक, एक एपिक पोइट्री है। तो इतनी ज़्यादा कैटेगरीज आप याद नहीं कर पाओगे, ना ही हमने करनी है, ना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हम अपने आप को रोकेंगे इन दो चीज़ों के ऊपर जो कि नॉवेल्स हैं दो साहित्य अकेडमी अवार्ड्स के अंदर, एक नमिता गोखले जिसको हम कवर कर चुके हैं, इंग्लिश लैंग्वेज है इसकी, और थिंग्स टू लीव बिहाइंड जो है वो नॉवल का नाम है। और दूसरी जो नॉवल लिखी है वो अनुराधा शर्मा पुजारी ने लिखी है, जो कि असमीज लैंग्वेज में लिखी है और इसका नाम है एआयत अखान औरोन्या आसिल। शायद लैंग्वेज में गलती हो सकती है क्योंकि असमीज लैंग्वेज में लिखी गई बुक है और असमीज में ही ये नाम आपको मैं बोल रहा हूँ। तो याद रखना है कि साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है वो उन बुक्स को रिकॉग्नाइज करता है जो पिछले पाँच साल के अंदर जो पब्लिश की गई है, मतलब दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार उन्नीस के बीच में पब्लिश की गई हैं। और इसको 1954 में इस अवार्ड को शुरुआत किया गया था, मतलब साहित्य अकेडमी अवार्ड की शुरुआत 1954 में की गई थी। और ये एक ऐसा लाइक ऑनर है राइटर्स के लिए जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़े पायदान पे जो है वो रखा गया, मतलब साहित्य अकेडमी अवार्ड जो है बहुत बड़े पायदान पे एक अवार्ड जो है रखा गया है जो लिटरेचर के अंदर दिया जाता है। और इस अवार्ड के अंदर एक लाख रुपए की धनराशि जो है वो जीतने वाले को मिलती है। लेकिन बहुत सी कैटेगरीज हैं, ये दो आप याद रखेंगे। इसके बाद हमारे पास आता है साहित्य अकेडमी युवा पुरस्कार। तो 22 विनर हैं इसके अंदर, तो फिर से 22 नाम तो याद नहीं रखेंगे, जिसमें से 9 जो हैं वो पोइट्री से रिलेटेड हैं, 5 जो हैं वो नॉवेल्स हैं इसके अंदर, 6 जो हैं वो शॉर्ट स्टोरीज हैं और एक ऐसे है, एक प्ले है, तो अलग अलग कैटेगरीज हैं। लेकिन मेघा मजूमदार को एक युवा पुरस्कार जो है वो साहित्य अकेडमी का दिया गया क्योंकि उन्होंने एक नॉवल, अपनी पहली नॉवल जो है वो लिखी है इंग्लिश के अंदर, जिसका नाम है ए बर्निंग। तो ये भी आप जो है वो थोड़ा सा याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ नॉवेल्स को मैं यहाँ पे ले रहा हूँ और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट कौन से, मेघा मजूमदार, जो कि इंग्लिश में लिखी है और नॉवल का नाम क्या है, ए बर्निंग। तो इस युवा पुरस्कार की जो शुरुआत है वो 2011 में की गई थी और ये उन राइटर्स को रिकॉग्नाइज करता है, उनको ये अवार्ड दिया जाता है जिनकी एज 35 या 35 से कम है, उनको ही ये रिकॉग्नाइज करता है ताकि यंग राइटर्स को इनकरेज किया जा सके। और इसमें जीतने वाले को राशि जो है वो पचास हजार रुपये दी जाती है, ये भी आप याद रख सकते हो। तीसरा फिर हमारे पास आता है बाल साहित्य पुरस्कार 2021। इसमें भी कितने विनर्स हैं टोटल, 22 विनर्स हैं। फिर से अलग अलग कैटेगरीज हैं इसके अंदर, आपको याद रखने की जरूरत नहीं, लाइक छह पोइट्री के अंदर दिए गए, चार शॉर्ट स्टोरीज के अंदर दिए गए। लेकिन इस बार गुजराती और पंजाबी को कोई भी अवार्ड नहीं मिला बाल साहित्य पुरस्कार के अंदर। तो फिर से आप देख सकते हो ये नॉवेल्स हैं दोस्तों, इसमें अलग अलग कैटेगरीज हैं, असमीज, कन्नड़, मलयालम, मराठी, राजस्थानी, ये लैंग्वेज में लिखा गया। तो अगर आप असम से बिलोंग करते हैं तो इसको याद रखें, कर्नाटका से बिलोंग करते हैं ये याद रखें, केरला से बिलोंग करते हैं ये, तो इस तरह से आपने थोड़ा सा फोकस करना है। लेकिन जो हमेशा याद रखनी है, सारे स्टूडेंट्स ने याद रखनी है, वो इंग्लिश वाली है जो लिखी है अनीता वचरजनी ने और नाम है Amrita Shergill, rebel with the paint brush, बहुत ही famous like painter Amrita Shergill, उनके बारे में उनकी बायोग्राफी जो है बेसिकली लिखी हुई है। तो तीन बुक्स आपने मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो है वो याद रखनी है, मैं अंडरलाइन कर देता हूँ इसको ग्रीन से, जो आप याद रखोगे। एक तो नमिता गोखले की बुक जो हम क्वेश्चन में कवर कर चुके हैं, things to leave behind, English में लिखी हुई है। दूसरी बुक मेघा मजूमदार की है, इंग्लिश में लिखी हुई है, ए बर्निंग है, ये याद रखोगे। तीसरी हमने याद रखनी है अनीता वचराजनी की, ये भी जो है वो इंग्लिश में है, बुक का नाम है अमृता शेरगिल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और ये अवार्ड जो है वो रिकॉग्नाइज किए हैं मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की तरफ से, और मिनिस्टर कौन है, यूनियन मिनिस्टर गंगा गंगापुरम किशन रेड्डी। तो याद रखोगे गंगापुरम किशन रेड्डी और जीके रेड्डी। आ, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो कौन सी है, सिकंदराबाद है। सिकंदराबाद दोस्तों कहाँ पे है, तेलंगाना में, हैदराबाद में, तो तेलंगाना में है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है जितनी भी मैंने आपको बताई हैं। और इसमें भी आप याद रख सकते हो, राशि जो है वो कितनी दी जाती है, पचास हजार रुपये की राशि जो है वो इनाम में दी जाती है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला सेक्शन है बेसिकली, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन को स्टार्ट करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट खत्म हो चुका है, तो उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पीओ कोर्स के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी दूंगा ताकि आपको पता लग सके कि जो फ्री ऑफ कॉस्ट हमने कोर्स स्टार्ट किया है उसमें हम आपको क्या क्या दे रहे हैं और किस तरह से आप अपनी प्रिपरेशन को और इंप्रूव कर सकते हो। तो सिर्फ 50 से 55 सेकेंड लूंगा आपके, तो उसके बाद आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी, तो आपकी परफॉर्मेंस और बेहतर हो जाएगी। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम ऑलरेडी IBPS PO exam course जो है वो स्टार्ट कर चुके हैं। 25 डेज का ये प्रोग्राम हमने 13 दिसंबर को इसको लॉन्च किया था, फोर्टीन्थ ऑफ जैन को ये खत्म हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट एक महीने का वैसे, लेकिन अगर काउंट करोगे तो ये 25 दिन का जो है प्रोग्राम बनेगा। क्यों 25 दिन का? क्योंकि इसमें मंडे टू फ्राइडे ही हम आपको क्विज जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इसमें सिर्फ क्विज होंगे जो कि आपको हर दिन प्रोवाइड किए जाएंगे, मंडे टू फ्राइडे। सत्तर क्वेश्चन, सेवेंटी क्वेश्चन रोज प्रोवाइड किए जाएंगे, जिसमें 20 क्वेश्चन मैथ के होंगे, मतलब क्वांट के होंगे, 20 क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग के होंगे, 30 क्वेश्चन जो है वो बैंकिंग एंड जनरल अवेयरनेस के होंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह का ये क्विज होगा। आप इसको रोज अटेम्प्ट कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आज का क्विज आज ही अटेम्प्ट करना है, कोई लिमिट नहीं है, आप कभी भी उसको अटेम्प्ट कर सकते हो। लेकिन इसको अटेम्प्ट करने के लिए आपको हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। करियर्स क्लाउड एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जो है वो दिया हुआ है। तो कोई लिमिट नहीं है, कभी भी करें और अपना IBPS PO exam crack करें, प्रैक्टिस करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम। तो स्टार्ट करते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन का क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन में, वेरी इंपॉर्टेंट में, which country successfully test fired new Zircon hypersonic cruise missile. तो देखो ये क्वेश्चन हम बहुत बार कर चुके हैं, जब भी ये टेस्ट करती है कंट्री इस मिसाइल का तो हम तब ये क्वेश्चन करते हैं। इस बार फिर उन्होंने टेस्ट किया है और एक नहीं 10 जिरकॉन मिसाइल का टेस्ट किया है। और ये कंट्री कौन सी है हमारे पास? रशिया। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। तो रशिया ने जो हाइपरसोनिक मिसाइल है, हाइपरसोनिक मतलब स्पीड ऑफ साउंड से 5 गुना तेज जो है वो चलती है या उससे भी ज़्यादा तेज चलती है, तो उसको हाइपरसोनिक कहा जाता है। तो इन्होंने इसको सबमरीन से भी लॉन्च करके देख लिया, इसको फ्रिगेट से मतलब एक शिप से भी लॉन्च करके देख लिया। तो बहुत ही सफल ये टेस्ट रहा है और इसकी स्पीड जो है वो 9 गुना ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड से, तो बहुत बड़ी बात है। इसकी रेंज कितनी है? 1000 किलोमीटर। ये दो चीज़ें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और इसको जो है अगर लाइक आगे भी जो है वो टेस्टिंग फेज से निकल के अगर इसको अपने अंदर डिप्लॉय कर लेता है रशिया, ऑलरेडी डिप्लॉयमेंट हो ही चुकी है इसके अंदर, तो रशिया की जो मिलिट्री पावर है वो और बढ़ जाएगी। बाकी जो है काबिल तारीफ है कि जिरकॉन मिसाइल की जो स्पीड है वो 9 गुना ज़्यादा है स्पीड ऑफ साउंड से। और क्रूज मिसाइल जो है वो एक सिंपल मिसाइल के तौर पे जाना जाता है, बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो उससे भी सिंपल तौर से जाना जाता है। लेकिन ये जो क्रूज मिसाइल है ये बेहतर होते हैं बैलिस्टिक मिसाइल से, क्योंकि एक तो ये लोअर एल्टीट्यूड पे फ्लाई कर सकते हैं, मतलब ज़मीन के साथ जो है वो फ्लाई कर सकते हैं, और आप कह सकते हो अर्थ एटमॉस्फेयर में ही फ्लाई कर सकते हैं, इसको बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं, जिसके कारण जो है इनको ट्रैक करना जो है वो क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। तो कोई भी कंट्री के लिए इसको ट्रैक करना जो मुश्किल है।
और इसीलिए जो है वो सबसे अच्छी बात है। और बहुत सी मिसाइल्स का टेस्ट जो है वो हो चुका है जिरकॉन का, जो कि सबमरीन से भी लॉन्च कर चुके हैं, शिप से भी लॉन्च कर चुके हैं, एक क्रूज क्रूजर से भी, मतलब क्रूज से भी जो है इसको लॉन्च करके देख लिया गया है। तो आप कह सकते हो कि बहुत ही सक्सेसफुल परीक्षण रहा है इसका और इसको रशिया ने लॉन्च किया। तो याद रखना कीवर्ड है जिरकॉन। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। रे इलिंगवर्थ का देहांत हो गया, ये कौन सी कंट्री के क्रिकेटर थे? तो ये तो क्वेश्चन से पता लग रहा है कि ये क्रिकेटर थे और ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे, इंग्लैंड से। तो आंसर क्या होगा इसका, डी होगा। तो आपने याद रखना है कि ये इंग्लैंड क्रिकेट के कैप्टन थे, मतलब उनकी टीम के कैप्टन थे और कोच भी रह चुके हैं। कोच रह चुके हैं एक साल 1995 से 96 इंग्लैंड क्रिकेट टीम के। इनका देहांत हो गया, 89 ईयर्स ओल्ड थे ये, मतलब उनानवे वर्ष की एज में इनका देहांत हो गया। इन्होंने 31 टाइम्स जो है वो कैप्टनसी की है, मतलब इंग्लैंड की कैप्टनसी इकतीस बार जो है वो इन्होंने की है और 12 मैचेस जो है वो इनकी कैप्टनसी के अंदर जीता है और इन्होंने चार साल जो है वो इंग्लैंड की कैप्टनसी की है। चेयरमैन भी रहे हैं इंग्लैंड सिलेक्टर्स बोर्ड के 1993 से लेकर 1996 तक। एक बहुत ही फेमस काउंटी क्लब है इंग्लैंड का जिसको कहते हैं यॉर्कशायर काउंटी क्लब, उसकी तरफ से भी ये खेल चुके हैं इंग्लैंड में। 61 टेस्ट मैच भी खेल चुके हैं और लाइक 1958 से लेकर 1973 में इन्होंने इन टेस्ट मैचेस को खेला था। तो याद रखना है जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं, तीन चीज़ें इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो नाम रे इलिंगवर्थ, क्या बाय प्रोफेशन क्या थे, क्रिकेटर थे, कौन सी कंट्री से बिलोंग करते थे, इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। अगला आते हैं पैसा बाजार डॉट कॉम और कौन सा ऐसा बैंक है जिन्होंने प्री क्वालिफाइड प्रोग्राम लॉन्च किया है ताकि लोन्स जो है वो प्रोवाइड किए जा सकें प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो सिंपल क्वेश्चन है, ये बैंक है एक्सिस बैंक। तो इसको सिंपल वर्ड्स में समझा देता हूँ आपको कि अगर आप एक्सिस बैंक के कस्टमर हो और आपको कोई ऑफर है कि आपको जैसे मैसेज आता रहता है आप प्री क्वालिफाइड हो लोन के लिए, तो अगर आप प्री क्वालिफाइड हो लोन के लिए तो पैसा बाजार प्लेटफॉर्म के ऊपर आप उस लोन को ले सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल हो गया क्वेश्चन। तो पैसा बाजार डॉट कॉम और एक्सिस बैंक ने प्री क्वालिफाइड प्रोग्राम जो है वो स्टार्ट किया है ताकि लोन्स जो है वो दिए जा सकें। तो चाहे आप सैलरीड हो चाहे सेल्फ एम्प्लॉयड हो, लेकिन अगर आप एक्सिस बैंक के कस्टमर हो तो आपको प्री क्वालिफाइड पर्सनल लोन जो है वो मिल सकता है, आप अप्लाई कर सकते हो पैसा बाजार प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो इससे क्या होगा कि ये सारा का सारा प्रोसेस जो है वो पेपरलेस है, मतलब आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ही इनरोल कर लिए जाओगे, डिजिटली आपको लोन दे दिया जाएगा, जितने भी डॉक्यूमेंट्स है वो भी आपने डिजिटल सबमिट करने हैं। तो आप जो है वो कुछ ही स्टेप्स के अंदर जो है वो पैसा बाजार प्लेटफॉर्म के ऊपर आप लोन जो है वो एक्वायर कर सकते हो, वो भी डिजिटल। तो इसका मतलब अगर आप पैसा बाजार का प्लेटफॉर्म यूज करते हो, एक्सिस बैंक के कस्टमर हो, तो पैसा बाजार प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको लोन मिल जाएगा, वो भी डिजिटल। तो पैसा बाजार के बारे में अगर याद रखना चाहते हो रख सकते हो। इसकी स्थापना 2014 में की गई थी, 2014 में। इसके को फाउंडर और सीईओ जो हैं वो नवीन कुकरेजा जी हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है वो गुरुग्राम मतलब गुड़गांव में है। एक्सिस बैंक के बारे में याद रख सकते हो कि इसके सीईओ और एमडी जो है वो अमिताभ चौधरी हैं, अमिताभ चौधरी। और इसकी स्थापना 1993 में की गई थी, 1994 में इसने काम करना स्टार्ट किया। हेडक्वार्टर इसका मुंबई है और इसकी टैगलाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी, बढ़ती का नाम जिंदगी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
Who launch the India semiconductor mission to attract large investment. तो सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में और इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ताकि इंडिया सशक्त बन सके, आत्मनिर्भर बन सके सेमीकंडक्टर के अंदर, ताकि बाहर से जो सिलिकॉन चिप्स हम मंगाते हैं, आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट्स मंगाते हैं, वो हम बंद कर सके और इंडिया में ही बन सके। और इसका उद्घाटन किया है अश्विनी वैष्णव ने। तो आंसर क्या होगा? ए होगा, जो कि minister of electronics and information technology हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी उड़ीसा, राज्यसभा के मेंबर हैं। है क्या इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन के अंदर? तो आप देख सकते हो यहाँ पे अश्विनी वैष्णव का फोटो, ब्यूरोक्रेट टर्न पॉलिटिशियन है ये, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव, उन्होंने इसका लॉन्च किया। तो इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन जो है एक specialised and independent business division बना दी गई है, जिसमें इंडिया डिजिटल कॉरपोरेशन जो है उसके अंतर्गत ये रहकर काम करेगा। मतलब आपको अलग अलग स्कीम्स बताई जाएंगी सरकार की तरफ से जो चल रही हैं, उसका नोटिफिकेशन दिया जाएगा, अपलोड कर दी गई है वेबसाइट के ऊपर, पोर्टल के ऊपर, ताकि लोग इसको देख के जो है वो एप्लीकेशन जो है वो दे सकें। मतलब एप्लीकेशन सरकार की तरफ से मंगवाई गई है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के अंदर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो एप्लीकेशन आप दे सकते हो। एक जनवरी से ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है, 45 डेज का ये प्रोग्राम है एप्लीकेशन का, मतलब 15 फरवरी तक आप एप्लीकेशन जो है वो सबमिट कर सकते हो ऑनलाइन ही प्लेटफॉर्म के ऊपर। इसका मतलब जो कंपनीज इंटरेस्टेड हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से इनवाइट भी की गई हैं, वो सेमीकंडक्टर या आप कह सकते हो डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग के अंदर जो है वो इन्वेस्ट कर सकती हैं। इसमें सरकार क्या सहायता करेगी? 50% जितनी प्रोजेक्ट की कॉस्ट है उतना सरकार जो है वो आपको हेल्प करेगी। मतलब मैक्सिमम टू मैक्सिमम 12,000 करोड़ रुपए जो है वो एक फैब के ऊपर जो है वो सरकार इन्वेस्ट कर सकती है, और, और डिस्प्ले फैब्स के ऊपर भी जो है वो सरकार इन्वेस्ट कर सकती है, लेकिन 50% ही आपकी प्रोजेक्ट कॉस्ट का या 12,000 करोड़ रुपए। अब फैब का मतलब यहाँ पे क्या है? एक फैब्रिकेशन प्लांट, एक फैब्रिकेशन प्लांट, उसको हम क्या कह रहे हैं? एक फैब, जहां पे सिलिकॉन जो वेफर्स होते हैं तो उनको हम जो है वो इंटीग्रेटेड सर्किट मतलब आईसी चिप्स में हम क्या कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, फैब। और ये सरकार जो सहायता प्रोवाइड करेगी फाइनेंशियली वो छः साल के लिए प्रोवाइड करेगी। तो ये आपने याद रखना है, ये है हमारा इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन। अश्विनी वैष्णव जी ने इसका उद्घाटन किया, जो कि union minister ministry of electronics and information technology, कहाँ से बिलोंग करते हैं? ओडिशा से। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, who will head the energy transition advisory committee formed by the ministry of petroleum and natural gas. तो एनर्जी ट्रांजिशन एडवाइजरी कमेटी नाम से ही पता लग रहा है, जो एनर्जी की ट्रांजिशन के ऊपर एक अपना गाइडलाइंस बताएगी और इसको लीड करेंगे जो पुराने सेक्रेटरी रह चुके हैं पेट्रोलियम के, तरुण कपूर जी, वो इसको लीड करेंगे। इवन उन्होंने अपने ऑफिस से रिजाइन कर दिए स्ट्रेटेजी को बनाने के लिए। और आप देख सकते हो कि ये पैनल बनाया गया है टोटल ताकि एनर्जी ट्रांजिशन के ऊपर फोकस किया जा सके, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्लान है कि हम एनर्जी ट्रांजिशन एक रोड मैप तैयार करें specially oil and gas sector के लिए, ताकि इंडिया जो है वो 2070 तक नेट जीरो एमिशन के ऊपर आ जाए, क्योंकि अभी United Nation framework of climate change जो है वो कॉन्फ्रेंस हुई थी कहाँ पे, ग्लासगो के अंदर। तो वहाँ पे हमने निर्णय लिया था और एक टारगेट सेट किया था कि नेट जीरो एमिशन करेंगे 2070 तक, कार्बन एमिशन जो है वो जीरो हो जाएगी। तो इसको अचीव करने के लिए हमें इस प्लान को बनाना होगा और इस कमेटी को कहा गया है कि आप स्टेप बाय स्टेप एक गाइडलाइन प्लान तैयार करें और छः महीने के अंदर सबमिट कर दें, मतलब आप कह सकते हो मिड 2022 के अंदर जो है वो आप इसको सबमिट कर दें, ताकि इस रोड मैप के थ्रू हम जो है वो फॉसिल फ्यूल से कन्वर्ट होके, मतलब ये हम फॉसिल फ्यूल के ऊपर चल रहे हैं, कोयला यूज़ कर रहे हैं, पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं, तो क्लीन एनर्जी के ऊपर शिफ्ट कर सकें। तो कमेटी जो है वो काम करेगी ऑयल कंपनीज के साथ मिलके भी, ताकि ट्रांजिशन फॉसिल फ्यूल से जो है वो हम क्लीन एनर्जी की तरफ आ जाएं, स्पेशली ट्रांसपोर्ट सेक्टर के ऊपर भी फोकस किया जाएगा। तो इसमें ग्रीन हाइड्रोजन के ऊपर, रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर, ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे। ऑलरेडी टारगेट सेट है, 175 गीगावाट अचीव करेंगे 2022 तक, अभी 150 के आसपास पहुंचे हैं, तो फोर फिफ्टी गीगावाट अचीव करेंगे 2030 तक। ये इंडिया का ऑलरेडी टारगेट सेट है रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू। तो ministry of petroleum natural gas के बारे में याद रखना है, हरदीप सिंह पुरी जी यूनियन मिनिस्टर हैं इसके, राज्यसभा के मेंबर हैं करंटली उत्तर प्रदेश से। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अगला इंपॉर्टेंट सेक्शन, लेकिन वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, और टेलीग्राम ग्रुप को भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आपने पिक्चर से इसको कवर करना है कि डिपार्टमेंट ऑफ जो टेलीकम्युनिकेशन है उसने कमेटी बनाई है, बेसिकली एक नहीं है, टोटल कितनी टास्क फोर्सेज बनाई है, छह टास्क फोर्सेज बनाई हैं ताकि सिक्स जी डेवलपमेंट हो सके। तो छह टास्क फोर्स सिक्स जी टेक्नोलॉजी के लिए, फाइव जी से बेहतर टेक्नोलॉजी, ताकि इंडिया जो है वो रिसर्च में आगे रहे। और ये टास्क फोर्स जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर काम करेंगी, मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर काम करेंगी, ताकि हम ऑलरेडी जो है वो अपने प्रोडक्ट को रेडी कर सके, ताकि सिक्स जी टेक्नोलॉजी जैसे ही हम स्टार्ट करते हैं तो हमारा इंडिया जो है वो फ्यूचर रेडी हो सके। तो ये छह टास्क फोर्स जो है वो अलग अलग रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगी सिक्स जी इनपुट्स के लिए। और मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंदर इस डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन की इस को सेटअप किया है टास्क फोर्स को, और कौन है यूनियन मिनिस्टर, फिर से अश्विनी वैष्णव जी, और उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है, ओडिशा। सिंपल क्वेश्चन है, जस्ट पिक्चर से इसको देख के रीड करना है, याद नहीं रखना। वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट में पहला आता है कि रशिया ने जिरकॉन मिसाइल का टेस्ट किया, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं इसके बारे में। डिफेंस मिनिस्टर ने 27 बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन, बेसिकली उसका नींव पत्थर जो है वो रखा है, अनाउंस किया उस प्रोजेक्ट्स को। तो ये क्रिटिकल बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि इंडिया के ओवरऑल डिफेंस और सिक्योरिटी सिस्टम को बूस्ट करेगा। सताईस में से 24 तो ब्रिज प्रोजेक्ट हैं और तीन जो हैं वो रोड प्रोजेक्ट हैं, जिसके अंदर डिफेंस मिनिस्टर जी ने कहा कि अगर ये बनाए गए चार स्टेट्स और दो यूनियन टेरिटरीज के अंदर तो हम अपनी सिक्योरिटी को और भी मजबूत कर सकते हैं। सेबी ने मार्केट डेटा एडवाइजरी कमेटी को रिकॉन्स्टिट्यूट किया, ये 20 मेंबर कमेटी है दोस्तों। इसको लीड कौन करेगा, एस साहू जी जो हैं वो लीड करेंगे इसको। तो इसका मेन मकसद यही है कि सिक्योरिटीज मार्केट की डेटा एक्सेसिबिलिटी कैसे की जा सकती है और प्राइवेसी को कैसे हम जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब प्राइवेसी को लीक होने से रोक सकते हैं।
हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी को जीत लिया, ऑलरेडी कर चुके हैं। Former England cricket captain Ray Illingworth देहांत हो गया उनका। नेक्स्ट है सोमालिया के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद हुसैन रोबल को जो है वो हटा दिया है करप्शन चार्जेस के होते हुए। तो आपने सिंपल तौर से याद रखना है कि एक तो प्रेसिडेंट का नाम, प्रेसिडेंट है मोहम्मद अब्दुल्लाही, मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद पूरा नाम है मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद। आ, ये प्रेसिडेंट हैं सोमालिया के, इन्होंने प्राइम मिनिस्टर को जो है वो हटा दिया है, उनके ऊपर करप्शन चार्जेस, पब्लिक लैंड का गलत यूज़ करना या उनके ऊपर गलत ट्रेड करना, इलेक्शंस के दौरान, पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के दौरान ये सारे चार्जेस थे, तो उनको हटा दिया गया। तो सिंपली याद रखना है प्रेसिडेंट कौन है सोमालिया के, मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद, और प्राइम मिनिस्टर कौन थे, मोहम्मद हुसैन रोबल। और सोमालिया की कैपिटल जो है वो कौन सी है, मोगादिशु, मोगादिशु। करेंसी जो है वो सोमाली शिलिंग है। और सेबी के बारे में भी याद रख सकते हैं, सेबी की स्थापना 1988 में की गई थी, लेकिन सेबी एक्ट 1992 में बनाया गया है। और सेबी के करंटली चेयरमैन कौन है, अजय त्यागी, अजय त्यागी जी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई है दोस्तों सेबी का। ये देख सकते हो आप, सोमालिया के प्रेसिडेंट ने जो प्राइम मिनिस्टर को सस्पेंड कर दिया है। नेक्स्ट आते हैं 1 जनवरी 2022 का क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन था कि बैंकर चेक किसको कहा जाता है। तो बहुत ही सिंपल था कि बैंकर चेक जो है वो डिमांड ड्राफ्ट को कहा जाता है, ए आंसर होगा। डिमांड ड्राफ्ट जो है वो एक नॉन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, मतलब इसको किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकते। लाइक इसको बैंक इशू करता है on behalf of the customer, on behalf of the customer. और डीडी की वैलिडिटी जो है वो 3 महीने होती है, लेकिन कई बैंक्स जो है वो 6 महीने की भी देते हैं, लेकिन आपने याद रखना है जनरली इसकी आरबीआई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग वैलिडिटी जो है वो कितनी होती है, 3 महीने की। अब आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है, the interest rate policy is a component of. Interest rate policy जो सरकार बनाती है वो किसका कंपोनेंट है, इसमें से आपने मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, मैं आपके आंसर का वेट करूंगा। लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें यार मैक्सिमम टू मैक्सिमम, कम से कम एक दोस्त को तो शेयर कर दिया करो। चैनल को सब्सक्राइब करें अभी के अभी, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके। या अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि ये आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। इसी तरह से सपोर्ट करते रहें और लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लोगे, हमेशा खुश रहोगे इसी स्माइली की तरह। Thank you guys, take care and bye bye.